भक्ति एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से भक्ति का अर्थ है वे प्रक्रिया जिसके द्वारा हम भगवान के परम व्यक्तित्व से जुड़ते हैं। जैसे ही हम भक्ति शब्द का उपयोग करते हैं, भक्ति की प्रक्रिया वहाँ भक्त और भगवान दोनों होने चाहिए। भगवान परम भगवान है और भक्त का तात्पर्य उनके भक्त से है। तो भगवान व्यक्तिगत रूप से हमें यह प्रक्रिया सिखा रहे हैं कि हम उन्हें पूरी तरह और बिना किसी संदेह के कैसे समझ सकते हैं। भक्ति को भगवान के चरण कमलों में शरीर और इंद्रियों के पूर्ण समर्पण की प्रक्रिया भी कहा जा सकता है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स भक्ति श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उदाहरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उदाहरण जैसे ही भक्ति का प्रश्न हो, व्यक्ति को परमात्मा और जीवात्मा के बीच संबंध पर विचार करना चाहिए। व्यक्तिगत आत्मा और परमात्मा एक नहीं हो सकते, कम से कम भक्ति अवधारणा, जीवन की भक्ति अवधारणा में तो नहीं। जैसा कि स्पष्ट रूप से कहा गया है, जीवात्मा की परमात्मा के प्रति यह सेवा शाश्वत, नित्यम है। इसलिए भक्ति या भक्ति सेवा शाश्वत है। उस दार्शनिक दृढ़ विश्वास में स्थापित होना चाहिए। bhagavad gita तेरह, आठ से बारह, व्यक्ति को भौतिक लाभ या सकाम गतिविधियों या दार्शनिक अटकलों के माध्यम से लाभ की इच्छा के बिना परम भगवान कृष्ण की दिव्य प्रेमपूर्ण सेवा करनी चाहिए। इसे शुद्ध भक्ति सेवा कहा जाता है। इसे मोक्ष लघुताकृत भी कहा जाता है। दूसरे शब्दों में, यह मुक्ति के महत्व को कम करता है। श्रीमद् भागवतम छह दशमलव एक, पंद्रह, कर्म मिश्र भक्ति से व्यक्ति दिव्य लोक तक पहुंच जाता है। ज्ञान मिश्र भक्ति से व्यक्ति ब्रह्म तेज में विलीन हो जाता है और योग मिश्र भक्ति से व्यक्ति भगवान की सर्वशक्तिमत्ता का एहसास करने में सक्षम हो जाता है। लेकिन शुद्ध भक्ति कर्म, ज्ञान या योग पर निर्भर नहीं करती है, क्योंकि इसमें केवल प्रेम संबंध शामिल होते हैं। इसलिए भक्त की मुक्ति, जिसे न केवल मुक्ति बल्कि विमुक्ति कहा जाता है, मुक्ति के पांच अन्य प्रकारों सायुज्य, सारूप्य, सालोक्य, सारष्टि और सामीप्य से बढ़कर है। एक शुद्ध भक्त हमेशा शुद्ध सेवा में संलग्न रहता है। आनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्तिर उत्तम, सीसी मध्य उन्नीस दशमलव एक छह सात। श्रीमद् भागवत दस दशमलव एक शून्य, बीस से बाईस। भगवान की भक्ति सेवा भौतिक अस्तित्व की सभी दयनीय स्थितियों को कम करने का अंतिम साधन है। इस उद्देश्य के लिए ज्ञान का मार्ग या रहस्यवादी व्यायाम का मार्ग एक साधन के रूप में अपनाया जा सकता है, लेकिन जब तक भक्ति या भक्ति सेवा के साथ मिश्रित नहीं किया जाता है, तब तक वे वांछित परिणाम देने में असमर्थ होते हैं। साधना भक्ति का अभ्यास करके व्यक्ति धीरे धीरे राग भक्ति के बिंदु तक बढ़ सकता है और प्रेमपूर्ण दिव्य सेवा में राग भक्ति करके व्यक्ति सर्वोच्च शक्तिशाली भगवान को भी नियंत्रित कर सकता है। श्रीमद् भागवत तीन जुलाई चौदह, गुरुवार और कृष्ण की कृपा से व्यक्ति को भक्ति का बीज प्राप्त होता है।
यह संगति भक्त को बड़े से बड़े भय से बचाती है। इसलिए हमारे कृष्ण चेतना आंदोलन में हम एक भक्त का नाम ऐसे रूप में बदल देते हैं जो उसे विष्णु की याद दिलाता है। यदि मृत्यु के समय भक्त अपना नाम, जैसे कृष्णदास या गोविंदास, याद रख सके तो उसे सबसे बड़े खतरे से बचाया जा सकता है। इसलिए दीक्षा के समय नाम बदलना आवश्यक है। कृष्ण चेतना आंदोलन इतना सूक्ष्म है कि यह किसी भी तरह कृष्ण को याद करने का अच्छा अवसर देता है। श्रीमद् भागवत छह दशमलव दो, बत्तीस। यदि कोई व्रजवासियों के नक्शे एकदम पर चलकर भक्ति सेवा और लगाव विकसित करता है तो वे रागमार्ग भक्ति या भगवान के प्रति लगाव में भक्ति सेवा प्राप्त करता है। भक्ति रसामृत सिंधु एक दशमलव दो दो सौ सत्तर के अनुसार उस सेवा के लिए परम लगाव के साथ भक्ति सेवा, जो भक्त के लिए स्वाभाविक हो जाती है, राग या पारलौकिक लगाव कहलाती है। ऐसे लगाव के साथ की गई भक्ति सेवा को रागात्मिका कहा जाता है और प्रेम की वस्तु में गहरी तलीनता के साथ गहरे लगाव को रागात्मिका कहा जाता है। भगवान चैतन्य की शिक्षा, अध्याय तेरह। केवल दार्शनिक अटकलों से ही कोई वासुदेव कृष्ण की पूजा के निष्कर्ष पर पहुंच सकता है। इसकी पुष्टि bhagavad gita में ही की गई है। तो फिर दार्शनिक अटकल का अंतिम अंत कृष्ण होना चाहिए, इस समझ के साथ कि कृष्ण ही सब कुछ हैं, सभी कारणों का कारण है और इसलिए व्यक्ति को उनके प्रति समर्पण करना चाहिए। यदि यह अंतिम लक्ष्य प्राप्त हो जाता है तो दार्शनिक उन्नति अनुकूल है, लेकिन यदि दार्शनिक अटकल का निष्कर्ष शून्यवाद या निर्विशेषवाद है तो वे एक भक्ति नहीं है। भक्ति का अमृत परिचय। व्यक्ति को सभी भौतिक पदनामों से मुक्त होना चाहिए और कृष्ण चेतना द्वारा सभी भौतिक संदूषण से शुद्ध होना चाहिए। उसे उसकी शुद्ध पहचान में पुनर्स्थापित किया जाना चाहिए, जिसमें वे अपनी इंद्रियों को इंद्रियों के मालिक की सेवा में लगाता है। इसलिए जब हमारी इंद्रियां इंद्रियों के वास्तविक मालिक के लिए लगी होती हैं, तो इसे भक्ति सेवा कहा जाता है। हमारी सशर्त स्थिति में हमारी इंद्रियां इन शारीरिक मांगों को पूरा करने में लगी हुई हैं। जब वही इंद्रियां कृष्ण के आदेश को क्रियान्वित करने में लगी होती हैं, तो हमारी गतिविधियां भक्ति कहलाती हैं। भक्ति का अमृत परिचय।